इस दुनिया में पेड़-पौधों की संख्या लगातार कम होती जा रही है। हालांकि इनको बचाने के लिए भी तरह-तरह के उपाय किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में फिलिपींस की सरकार ने पर्यावरण को बचाने के लिए एक अनोखा कानून लागू किया है। यहाँ हर एक छात्र कम से कम 10 पेड़ लगाएगा, तभी उसे विश्वविद्यालयों की तरफ से स्नातक यानी ग्रेजुएशन की डिग्री दी जाएगी। फिलिपींस की सरकार ने यह कानून इसलिए लागू किया है क्योंकि यहाँ भारी मात्रा में वनों की कटाई हो रही है। ऐसे में देश का कुल वन क्षेत्र 70 फीसदी से घटकर 20 फीसदी पर आ गया है। इसी वजह से इस कानून के तहत फिलिपींस सरकार ने देश में एक साल में करीब 175 मिलियन से अधिक पेड़ लगाने, उनका पोषण और उन्हें विकसित करने का लक्ष्य रखा है। ऐसे में इस देश के हर छात्र को अपने स्नातक की डिग्री लेने के लिए कम से कम 10 पेड़ लगाने ही पड़ेंगे। फिलिपींस की मैगडलो पार्टी के प्रतिनिधि गैरी अलेजानो ने बताया कि यहाँ हर साल करीब 5 मिलियन छात्र स्नातक करते हैं। यदि यह एक्ट ठीक से लागू किया जाता है तो यह सुनिश्चित करेगा कि प्रत्येक वर्ष कम से कम 175 मिलियन नए पेड़ लगाए जाएंगे। अगर ऐसा हुआ तो एक पीढ़ी के दौरान इस पहल के तहत करीब 525 अरब के आसपास पेड़ लगाए जाएंगे। और इस कानून को graduation legacy for the environment act नाम दिया गया है। इस एक्ट को फिलिपींस की संसद में भी सर्वसम्मति से पास कर दिया गया है। तो कैसा लगा आपको फिलिपींस सरकार का यह कानून? हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारी वीडियो को लाइक व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।